Today's topic is ionic radii. Ionic radii radii हमको पढ़ना है, मतलब किसका रेडियाई पढ़ना है, आयनिक कंपाउंड का रेडियाई पढ़ना है। आयनिक कंपाउंड आपको पता होना चाहिए आयनिक कंपाउंड क्या होते हैं, और आप सब जानते हैं आयनिक कंपाउंड क्या होता है। पॉजिटिव और नेगेटिव को हम बोलते हैं आयंस, और उनसे जो भी कंपाउंड बनते हैं उनको बोला जाता है आयनिक कंपाउंड्स। ठीक है, फिर भी एक जनरल हम बात कर लेते हैं आयनिक कंपाउंड के बारे में कि आयनिक कंपाउंड जो है वो एक्चुअली में क्या होते हैं, क्रिस्टलाइन होते हैं नेचर में। ये क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं, क्रिस्टल की तरह क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। या ट्वेल्थ में ये चैप्टर जब पढ़ोगे सॉलिड्स का चैप्टर, उसमें आप ये सारे नेचर पढ़ोगे, अभी जनरल पढ़ रहे हो तो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, जैसे थोड़ी देर के लिए अपन NaCl की बात करें, ठीक है, NaCl भी जो है वो एक क्रिस्टलाइन सॉलिड है, ठीक है, या बोल सकते हैं आयनिक कंपाउंड है। आयनिक कंपाउंड मतलब इसमें एक पॉजिटिव चार्ज होता है और नेगेटिव, एक के ऊपर पॉजिटिव एक के ऊपर नेगेटिव रहता है, NaCl sodium chloride. मतलब कि क्रिस्टलाइन सॉलिड्स वो होते हैं जिनमें क्या हो, कैटायंस हो और एनायंस हो। ठीक, ये सारी बहुत सिंपल छोटी सी बहुत ही इजी बातें हैं chemistry की, जिनमें कैटायंस हो और एनायंस हो। ठीक है, कैटायंस क्या है आप सबको पता है, पॉजिटिव स्पीशीज होते हैं, एनायन क्या है, नेगेटिव स्पीशीज हैं। ठीक है, ओके, ये सब जनरल सी बातें हमने कर ली। अब कैटायन, एनायन और एटम, तीन चीजें होती हैं। क्या क्या होता है एटम, क्योंकि जब आ, कोई भी कंपाउंड, जब कोई भी स्पीशीज ना, जब वो आयनिक चार्ज कैरी नहीं कर रहा था तो वो एक आइसोलेटेड एटम था। तो एटम, कैटायन और एनायन, अगर आपके पास तीन चीजें हैं, मैं एक सिंपल सा अभी आपसे पूछ रही हूँ, फिर अपन आयनिक रेडियाई का बेसिक स्टार्ट करेंगे। तो इन सब में से अगर इनको अरेंज करना हो तो सबसे बड़ा कौन सा होगा, सबसे बड़ा आपका होगा एनायन। एनायन की जब भी आप बात करते हो, नेगेटिव चार्ज जिसके पास है, नेगेटिव चार्ज होना मतलब इलेक्ट्रॉन ज्यादा होना, ठीक है, नेगेटिव चार्ज अगर ज्यादा है मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। ठीक है, कैटायन के ऊपर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन क्या है, कम है, और एटम क्या होता है, जिनके पास कोई भी चार्ज नहीं है। तो इस पे बात करने से पहले आप सबसे पहले ये समझ लो कि आयनिक रेडियाई एक्चुअली में क्या है। ठीक है, डेफिनेशन में जब हमको पढ़ना होगा तो आप ठीक है डेफिनेशन पढ़ रहे हो, अगर सिंपल सा हमको आयनिक रेडियाई की बात करूं मैं, कुछ भी नहीं आपसे, आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, आयनिक रेडियाई अगर शब्दों को तोड़ दिया जाए, we split the terms, then what we can understand कि दो आयन होंगे हमारे पास, एक कैटायन होगा, ऑब्वियसली उसको छोटा ड्रॉ कर देती हूँ मैं क्योंकि वो साइज में भी छोटा होता है, साइज में आई मीन इलेक्ट्रॉन कम होते हैं उसके पास, और ये हो गया एक एनायन। ठीक है, हमने ये दो आयन ड्रॉ किए हैं, एक कैटायन और एनायन ड्रॉ किए हैं, इनके बीच में ये दोनों जो डॉट्स हैं ये क्या है, न्यूक्लियस। सिंपल जनरल सी बात है, यही चीज़ आप एटॉमिक रेडियाई जब कोवेलेंट रेडियाई पढ़ रहे होगे उसमें भी यही चीज़ है, इसमें भी यही चीज़ है, कुछ खास नहीं है, छोटा सा बेसिक सा डिफरेंस है। वहाँ पे एटम था, यहाँ पे आयन है। अब इन दोनों, जब दो न्यूक्लियस, दो आपके पास स्पीशीज हैं, कैटायन और एनायन है, इन दोनों के जो न्यूक्लियस के बीच की दूरी है, जो डिस्टेंस है, उसको हम हर बार हमेशा इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस ही कहते हैं।
इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, ठीक है, डी I S T लिखी हूं मैं, कंफ्यूज मत होना। जब ये इतना बड़ा इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, मतलब कि यहां से यहां तक क्या है, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, तो सिंपल सी बात है केटायन का और एनायन का रेडियाई क्या हो जाएगा, इसका हाफ, यहां से आप ये ड्रॉ कर लो, इसमें इतना सोचना क्या, ये जो है वो क्या हो जाएगा आपका केटायन का रेडियाई हो जाएगा और ये वाला पार्ट हो जाएगा आपका एनायन का रेडियाई, ठीक है। इसको कुछ रटना वटना नहीं, बैठ के जनरल सामने ड्रॉ कर दी। ओके, देखो अगर इस चीज को हम समझें आयनिक रेडियाई के बारे में अगर थोड़ा सा डिस्कशन करें तो हम ये चीज समझ पाते हैं कि अगर हम ये बोल दें कि आयन, आयन का रेडियस निकालना है तो एक्सपेरिमेंटली ये पॉसिबल नहीं है, it is not possible to determine the ionic radius experimentally, ठीक है। कुछ थोड़े बहुत, बहुत सारे थियरीज आए, बहुत सारे थियोरेटिकल टर्म आए जिससे आयनिक रेडियाई को एक्सप्लेन किया गया या फाइंड आउट करने की कोशिश की गई, लेकिन एक्सपेरिमेंटली ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। थ्रू एक्सरे स्टडीज जो है ये डिटरमाइन किया गया क्या कि इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस क्या हो सकता है दो ऑपोजिटली चार्ज आयन का, ठीक है। ये जो दो ऑपोजिटली चार्ज आयन दिख रहे हैं, आयन मतलब कि एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस एक्सरे स्टडीज के थ्रू, एक्सरे स्टडीज के थ्रू फाइंड आउट कर लिया गया कि इनका, इनके दो, दोनों के बीच के दूरी क्या होगी, डिस्टेंस क्या होगा, ठीक है। अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है कि हम आयन का रेडियस निकाल लें, ठीक है। Example जैसे जो मैं आपको स्टेटमेंट बोल रही हूँ मैं यहाँ पे आपके लिए लिख देती हूँ ताकि आप इसको, ऐसी कोई बड़ी चीज़ नहीं है, एक सिंपल सी चीज़ मैं आपके लिए लिख रही हूँ कि तो ये आपके लिए एक जनरल सा है कि ये पॉसिबल नहीं है कि हम आयनिक रेडियाई को निकाल सके, लेकिन एक्सरे स्टडीज़ के थ्रू हमने क्या किया, दो आयंस के बीच का डिस्टेंस कैलकुलेट कर लिया। Example किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, किस तरीके से सॉल्व करते हैं, आप देखो। ये सब कभी भी आपको लिखने को नहीं आता, ठीक है, कि क्या होता है डेफिनेशन, ये वो, आपको ये सारी चीज़ें Example के थ्रू सॉल्व करते हैं जी, समझ में आना चाहिए Example के थ्रू। जैसे कि Example आपको दिया हुआ है, मान लो ऐसा दिया है क्वेश्चन कि टू सेवेंटी सिक्स पिकोमीटर, ठीक है, इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस दिया है। क्वेश्चन दिया है कि 276 पिकोमीटर इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस है NaCl क्रिस्टल का, जैसे मैंने आपको अभी ड्रॉ करके बताया ये वाला, जैसे मान लो थोड़ी देर के लिए ये एक जनरल सा अपन ने डायग्राम ड्रॉ किए थे, ये जो दो आयन है इनके बीच का ये जो डिस्टेंस है, ये जो दूरी है वो क्या दी हुई है, 276 पिकोमीटर दिया गया है, ठीक है। तो 276 पिकोमीटर है, उसमें से आपको Na का जो है वो दे दिया है कि कितना है, Na ion का 95 है, पिकोमीटर, ठीक है। Cl का फाइंड आउट करना है, क्या होगा, तो सिंपल से फाइंड आउट कर सकते हैं। ये तो आपकी तो बहुत सिंपल सी मैथ से आप सबको बनता है, आप कुछ नहीं करोगे। इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस जो दिया है 276 माइनस 95 Na का जो दिया है वैल्यू, उसको पुट अप करोगे आप तो ये आपका आंसर आ जाएगा 181 पिकोमीटर, ठीक है। ये आता है, ये आ गया आपका किसके लिए, क्लोरीन आयन, Cl माइनस का कितना हो गया 181 पिकोमीटर, ठीक। ये सारी चीजें पूछते हैं, ठीक है। अब एक चीज और आप समझिए, क्योंकि हम ionic radius समझ रहे हैं, क्योंकि ionic radius पढ़ो, एटॉमिक रेडियस पढ़ो, सब कुछ सिमिलर है। इसमें डिफरेंस कहाँ पे आ जाता है, जब एटम और आयन की बात करते हैं तो चार्जेस का डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। अब अगर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात की जाए तो ये है कि एनायन क्या होता है, ठीक है। इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी पे बेसिस बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज होते हैं कि हम बोलते हैं एनायन, एन आयन अगर कुछ भी ना हमको पता हो तो इतना पता है कि ऐसे कोई भी स्पीशीज होंगे जो नेगेटिव चार्ज कैरी करते होंगे वो एनायन कहलाते हैं, ठीक है, सीधी सी बात है। तो एनायन का मतलब क्या है, नेगेटिव चार्ज कैरी करते हैं, पहली चीज मुझे समझ में आती है। दूसरी चीज क्या है कि अगर किसी भी स्पीशीज के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, सपोज कोई भी स्पीशीज है बी और इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके पास जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, ज्यादा है। मैं ज्यादा नहीं लिखूंगी, इलेक्ट्रॉन क्या है, ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन इज मोर, ज्यादा इलेक्ट्रॉन है। तो जब भी इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे किसी भी स्पीशीज के पास तो उसके ऊपर लग जाएगा माइनस का साइन। ये chemistry का उल्टा रूल है, ठीक है। माइनस साइन है मतलब कि उसके पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन है। तो जब कभी भी इलेक्ट्रॉन ऐड होते हैं एटम में तो उनके ऊपर माइनस का साइन आ जाता है, ठीक है। पहली बात हो गई कि जब कभी भी इलेक्ट्रॉन ऐड होंगे किसी भी एटम में तो उनके ऊपर किसका साइन आ जाएगा, माइनस का साइन आ जाएगा, ठीक है, ओके। माइनस का साइन आ जाएगा मतलब कि वो क्या बता रहा है, इलेक्ट्रॉन क्या है, ज्यादा है, मोर है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जो साइज है वो क्या है, बड़ा है। देखो पहली चीज हमने क्या लिखी है, नेगेटिव साइन आएगा। दूसरी बात हम क्या बोल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं, किनके पास, एनायन के पास, इलेक्ट्रॉन इज मोर। जब इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो सीधी सी बात है जो साइज होगा एनायन का, size of anion is going to be more. भाई ज्यादा इलेक्ट्रॉन है तो साइज बड़ा है, size of anion is more, ठीक है। तो क्यों ज्यादा होता है, ये आपको आपसे क्वेश्चन आता है। अभी आपसे एक आपको इस पे क्वेश्चन, रीजनिंग क्वेश्चन है कि एनायन का साइज बड़ा क्यों होता है, इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया तो क्या हो गया, तो आप क्या देंगे आंसर, ठीक है। सिंपल से समझ लो आप। जैसे ये हो गया आपके पास एक एटम, एटम का मैंने ड्रॉ की न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बाहर, बाहर क्या होते हैं, शेल्स होते हैं, ठीक है। शेल्स में होते हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक बात, इलेक्ट्रॉन है, चलो भाई इलेक्ट्रॉन है। अब हम बोल रहे हैं क्योंकि ये क्या है, ये एनायन ड्रॉ कर रहे हैं अपन, ठीक है। तो एनायन में क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन और आके ऐड हो गया, तभी तो वो एनायन बना ना। तो जब इलेक्ट्रॉन आके ऐड हो गया तो क्या हो गया कि ये वाला इलेक्ट्रॉन जो ऐड हुआ वो और जो पहले से इलेक्ट्रॉन था वो, क्योंकि दोनों सेम नेचर के हैं, माइनस माइनस साइन है इनके ऊपर, तो इनके बीच में क्या शुरू हो जाएगा, रिपल्शन। ठीक है, साइंस का रूल है, सिमिलर चार्जेस जो हैं वो क्या करते हैं, रिपेल करते हैं और ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं। ये तो सीधी सी बात है, सेवेंथ क्लास से आप पढ़ते आए हो। तो क्योंकि इनके चार्जेस सिमिलर हैं तो ये क्या करेंगे, रिपल्शन शो करने रहेंगे, रिपेल करेंगे, दूर जाने की कोशिश करेंगे। जब ये दूर जाएंगे जो साइज है शेल का वो अपने आप क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ठीक है, सीधी सी बात। तो एनायन कहाँ गया अपना, नेगेटिव होता है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं, इलेक्ट्रॉन ज्यादा हैं तो साइज जो है एनायन का वो ज्यादा होता है। क्यों होता है ये मैंने आपको समझा दी। यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ, ये ऐड हुआ अपना इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया, ठीक। जब इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ तो ये क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, और जब रिपेल करेंगे तो साइज क्या हो जाएगा इनका, बड़ा हो जाएगा। ये सब सिंबल को आप समझ लीजिए, साइज क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, Why the size of anion is more? Due to repulsion, due to repulsion of electron, due to repulsion of electron. मैं इसके लिए आपके लिए प्रॉपर लिख दे रही हूँ, ठीक। तो इसकी वजह से एनायन का साइज होता है बड़ा। ठीक है, अगर आपको इस फॉर्म में नहीं लिखना है और अगर आपको सिंपल से फॉर्म में समझना है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि आपको कभी भी chemistry में चटाई बिछाने के मार्क्स नहीं मिलेंगे, याद रखिए। आप सॉलिड पॉइंट लिखो और एग्जाम्पल लिखो। Chemistry मीन्स chemistry दिखना चाहिए। Chemistry means what? Your reaction, your examples, your explanation. ठीक है, क्या है, आंसर शीट के पन्ने भरने से नंबर मिलते नहीं, इस चीज को गांठ बांध के रख लो आप, because you are science students. Okay, so this is the statement if you want to write in this manner. The statement is what? Whatever I have written in the flowchart manner, you can write it in the statement manner in this form. Okay, so when an electron is added to an atom, जब इलेक्ट्रॉन एटम में ऐड होता है, यहाँ पे ऐड हुआ, ठीक है, forming an anion, the added electron repels other electron. Other electron मतलब जो पहले से इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट थे, correct, resulting in an increase, ये इंक्रीज का साइन है, increase in the size of the atom, इसीलिए एनायन का साइज बड़ा होता है। ठीक है, जब एनायन का साइज होता है बड़ा तो आप कैटायन में क्या बात होगी, let's see about the cation. Okay, so cation मतलब कि ऐसे स्पीशीज जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होती है, any species which carries positive charge is your cation. ठीक है, it could be anything, Na plus, करेक्ट, एच प्लस, कुछ भी, ठीक है, बहुत सारे ऐसे। तो जिनके ऊपर पॉजिटिव हैं वो कैटायन है। जैसे एग्जांपल बार बार NaCl का ही आता है दिमाग में, BeCl2 आता है, बेरिलियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड, बहुत सारे। अब जैसे मान लो NaCl हम लिख रहे हैं तो NaCl में NaCl में Na के ऊपर पॉजिटिव, इसके ऊपर माइनस, तो ये, और जैसे बहुत सारे BeCl2 हो गया, बेरिलियम क्लोराइड हो गया, MgCl2 हो गया, ऐसे बहुत सारे सॉल्ट होते हैं, ठीक है। तो ये जो पॉजिटिव वाला पार्ट है उसको बोला जाता है कैटायन। सब में यही कंडीशन है, ये पॉजिटिव, ठीक। अब पॉजिटिव है इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो साइज है वो क्या होगा, छोटा होगा। Size is smaller than the anion. Anion के कंपैरिजन में आप देखोगे तो कैटायन का साइज जो है वो छोटा होता है। अब बात आती है क्यों, उसमें हमने रिपल्शन पढ़े थे, तो आप ये सीधा से समझ लो, यहाँ पे ड्रॉ कर दे रही हूँ और इसी को समझ कर आप अपने फॉर्म में लिख सकते हैं। हमने ड्रॉ किया न्यू, एक एटम, एटम के अंदर है ये न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बाहर है आपकी ये शेल्स, ठीक है। न्यूक्लियस के बाहर है भाई शेल्स, न्यूक्लियस में प्रोटॉन होता है, पता है ना आपको, प्रोटॉन होता है, यहाँ पे आ नहीं रहा है, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ। न्यूक्लियस के अंदर होता है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन का तो कोई चार्ज होता नहीं है, तो मतलब जो चार्ज है वो प्रोटॉन का ही है, ठीक है, जिसको हम न्यूक्लियर चार्ज भी बोलते हैं। तो न्यूक्लियस के अंदर हो गया है प्रोटॉन, ठीक है। अब सपोज करो कि हमारे पास चार प्रोटॉन है, ठीक है, we have four proton inside the nucleus, correct, and we have four electron outside the nucleus, that is in the shell. Shell के ऊपर जो शेल है अपने हैं बाहर के, उसमें कितने हैं, फोर electrons, ठीक है। तो फोर प्रोटॉन है, फोर इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब कि इक्वल अमाउंट की एनर्जी, मतलब न्यूक्लियस को इसको खींचने में पूरी पूरी ताकत लगा दे रहा होगा अपनी, ठीक है। चलो अब आप थोड़ी देर के लिए सोचो कि जब ये कैटायन बना, करेक्ट, अभी तो हमने ये क्या ड्रॉ किए थे, ये एक एटम है, ये एक एटम है, ठीक है, एटम ये ड्रॉ की हमने जिसमें ये इतनी, इसके मतलब फोर प्रोटॉन हो गए, फोर इलेक्ट्रॉन हो गए। अब मान लो किसी एटम में से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया हमने, वन इलेक्ट्रॉन इज रिमूव्ड, एक इलेक्ट्रॉन निकल गया। जब एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो सीधी सी बात है अब इलेक्ट्रॉन कितने बचे, तीन इलेक्ट्रॉन बच गए, और प्रोटॉन अभी भी कितने हैं, चार प्रोटॉन है। तो ये जो है न्यूक्लियस में अभी भी ज्यादा प्रोटॉन है, तो वो क्या करेगा, और ज्यादा ताकत के साथ क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेगा, ठीक है। उसके पास ज्यादा पावर है अभी भी इलेक्ट्रॉन से, तो वो तीनों इलेक्ट्रॉन को और ताकत के साथ खींचेगा, जिसकी वजह से उसका साइज जो है कैटायन का वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, करेक्ट है, ठीक है। क्योंकि अब जो है इलेक्ट्रॉन जो है शेल्स में वो कम है, सो द, न्यूक्लियस जो है वो क्या करेगा, उसको और फोर्स के साथ अपने तरफ अट्रैक्ट करेगा और साइज जो है वो क्या हो जाएगा आपका, छोटा हो जाएगा। ये कहानी है आपकी कैटायन की।
ठीक है। So the electron in the cation are more strongly held in the ion than in the atom because they are less in number. सीधी सी बात है। तो रीजन आप क्या लिख सकते हो, ये तो मैंने आपको समझा दिया, आप अपने मन से भी लिख सकते हो क्यों कैटायन का साइज छोटा होता है, तो अपन इसके लिए भी एक स्टेटमेंट लिख देते हैं, ठीक है। तो क्यों ऐसा होता है, रीजन क्या है, because they are less in number, सीधी सी बात, बात करो, ठीक। तो they are less in number, that's why their size is smaller than the cation. और अगर हमको ये कभी अरेंज करना हुआ एटम को और कैटायन को और एनायन को, तो सबसे बड़ा साइज होगा आपका, आपसे पूछें कि एटम, एटम है, ठीक है, एनायन है और कैटायन है, ये तीन चीजें हैं आपके पास, तो इनमें से सबसे बड़ा साइज किसका होगा, तो सबसे बड़ा साइज सिंपल सी बात है एनायन का होगा, एटम से भी बड़ा होगा क्योंकि एटम से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, फिर उसके बाद होगा एटम, फिर उसके बाद होगा कैटायन। ये सिंपल सी बात है, पूछी जाती है, कहीं भी, भी बात उठ सकती है, ठीक। Okay, now coming to next, isoelectronic species क्या होते हैं। Isoelectronic साइंस इजी इसीलिए है क्योंकि उसके नाम से उसका डेफिनेशन चलता है, Isoelectronic, ठीक है। मैं भी ये भी एक बहुत सिंपल तरीके से आपको बोलूंगी, आइजो का मतलब होता है सेम भैया, तो सभी को पता है, कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। तो iso means same, you have studied everywhere कि आइजो जब भी वर्ड लगता है कहीं पर भी उसको लगभग लगभग बहुत सारी जगह मीनिंग सेम ही रहता है, सेम। तो Isoelectronic species मतलब iso means same, electronic means electron हो गए। तो ऐसे स्पीशीज जिनके number of electron same, same number of electron, but it's very important to use this term, but, but number of electron तो सेम रहते हैं, इससे आप क्या समझ पा रहे हो, नंबर ऑफ electron सेम है मतलब नंबर ऑफ electron तो सेम है, but they have different number of proton, मतलब कि न्यूक्लियर चार्ज डिफरेंट, ब्रैकेट में लिख रही हूं मैं न्यूक्लियर चार्ज, न्यूक्लियर चार्ज बोलो आप, आप एटॉमिक नंबर बोलो, आप और बोल सकते हैं इसको सबसे इजी नंबर ऑफ प्रोटॉन, क्योंकि न्यूक्लियस का चार्ज किसके वजह से होता है, प्रोटॉन के वजह से होता है, न्यूक्लियर चार्ज भी बोला जाता है। तो ये सारे टर्म आप यूज कर सकते हो। आइजो इलेक्ट्रॉ-, Isoelectronic ऐसे स्पीशीज होते हैं जिनमें अलग-अलग स्पीशीज हैं, जैसे मान लो मैं लिख दी ए बी सी डी, ये सारे जो हैं चारों एक दूसरे के Isoelectronic हैं। Isoelectronic मतलब एक जैसे इलेक्ट्रॉन। ये चारों के पास क्या है, इनके देखो इनके जो नेचर है अलग है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, सारे अलग अलग है। क्या ये एक जैसे हैं? ये ए है, ए, ए नहीं है, सारे अलग है। लेकिन इनमें क्या सेम है, सिमिलैरिटी क्या हो रही है इनमें, इनमें इलेक्ट्रॉन सेम है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन सेम है but their proton is different, that is you can say their nuclear charge is different, ठीक है। अगर न्यूक्लियर चार्ज नहीं समझ में आता तो ऐसी चीज समझो जो दिमाग को समझ में आए, ठीक है। तो ऐसी चीज है दिमाग के सॉफ्टवेयर में फीड करो, नंबर ऑफ प्रोटॉन समझ में आ रहा है आपको। तो ये स्पीशीज जो है इनके इलेक्ट्रॉन अलग होंगे लेकिन इनके सॉरी इनके इलेक्ट्रॉन सेम होंगे but their proton is going to be different. अब जब प्रोटॉन डिफरेंट बोल रही हूं मैं तो सीधी सी बात है अलग अलग एटम होंगे वो। जैसे एग्जाम्पल हमने लिख दिया nitrogen ion N three minus, ठीक है, O two minus और F माइनस, तीन चीजें लिखी हैं आपके सामने। हमको ढूंढना है कि Isoelectronic है कि नहीं है। अब N three, अब आप ये देखो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है। अगर मुझसे बोलें कि एटॉमिक नंबर, पहले तो एटॉमिक नंबर लिखना पड़ेगा आपको, तभी आप Isoelectronic फाइंड आउट कर सकते हो किसी भी आयन का। अगर ये आयन नहीं होता तो डायरेक्टली हम एटॉमिक नंबर लिख देते, लेकिन यहाँ पे क्योंकि आयन है तो पहले एटॉमिक नंबर लिखो ताकि कंफ्यूजन ना हो। एटॉमिक नंबर नाइट्रोजन का होता है सेवन, ऑक्सीजन का होता है एट और फ्लोरीन का होता है नाइन। हमको फाइंड आउट करना Isoelectronic है कि नहीं, मतलब इनके इलेक्ट्रॉन क्या सेम है, अलग है, क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखना है। अब आप इसमें देखो N के ऊपर थ्री माइनस है, मतलब थ्री माइनस का मतलब क्या होता है, तीन और इलेक्ट्रॉन ऐड हो गए। माइनस का मतलब क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहे हैं, मतलब कि एक एनायनिक स्पीशीज है, ठीक है। सेवन प्लस थ्री, यहाँ पे क्या हो जाएगा एट प्लस टू, यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन प्लस वन। यहाँ पे आपको चार्ज के अकॉर्डिंग चलना है, तो देखो यहाँ पे भी टेन इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर भी टेन इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे भी टेन इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब ये जो स्पीशीज है सारे N three O two F minus, जो कि सब अलग अलग है, नाइट्रोजन अलग है, ऑक्सीजन अलग है, फ्लोरीन अलग है, फिर भी एक दूसरे के Isoelectronic हैं। क्यों Isoelectronic हैं? क्योंकि इनके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम है, लेकिन जो इनके प्रोटॉन का नंबर है, ये एटॉमिक नंबर क्या है, प्रोटॉन का नंबर ही होता है। तो लेकिन जो इनका प्रोटॉन का नंबर है या इनका जो न्यूक्लियर चार्ज है, इसको न्यूक्लियर चार्ज बोल रहे हैं आप, ठीक है, जो इनके न्यूक्लियर चार्ज है वो क्या है, डिफरेंट है, लेकिन इनके जो इलेक्ट्रॉन के नंबर हैं वो क्या है, सेम है। That's why they are isoelectronic species, ठीक है। We can have more example example अब next example we have Na plus. कोई ज़रूरी नहीं है हर बार आपको नेगेटिव साइन वाला मिलेगा या पॉजिटिव साइन वाला मिलेगा, अलग अलग भी मिल सकते हैं। A L three plus, ठीक है। इसमें भी सबसे पहले आप क्या करोगे, इनके एटॉमिक नंबर लिखो ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अगर आपको डायरेक्टली लिखना है तो लिख दो, नो इश्यूज। फिर भी सोडियम का 11 होता है, मैग्नीशियम का 12 होता है, एल्यूमिनियम का 13 होता है। एटॉमिक नंबर की बात कर रही हूँ, ठीक है। ये क्या है सब अपन ने लिखे हैं यहाँ पे, एटॉमिक नंबर लिखे हैं सबके, ठीक है। अब देखना है कि ये इनके पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं। Na के ऊपर प्लस लगा है, मतलब देखो प्लस है मतलब इलेक्ट्रॉन कितने इलेक्ट्रॉन कम है, एक इलेक्ट्रॉन कम है क्योंकि एक ही चार्ज लगा है। सो 11 माइनस वन, यहाँ पे 12 माइनस कितना हो जाएगा, 2, दो electron, 13 माइनस 3, 10 10 10, ठीक है। अगर यही इसके ऊपर माइनस चार्ज होता है, इनके ऊपर तो माइनस चार्ज नहीं होते, लेकिन अगर माइनस चार्ज वाले होते तो आप क्या करते, प्लस करते, और अगर प्लस चार्ज वाले हैं तो क्या करेंगे, माइनस करेंगे, उल्टा करना है आपको, ठीक है। You can see one more example for you, एक एग्जाम्पल आप और देख लो। क्वेश्चन आपसे पूछा, which of the following are isoelectronic in nature, which of the following are isoelectronic in nature. First question आपके सामने है O two minus, अब यहाँ पे दोनों मिक्स है आपके पास, Na एक एटम दिया है जो कि कोई आयन नहीं है, फ्लोरीन भी एक एटम हो गया, फोर्थ S two minus sulphur के ऊपर, fifth Mg two plus and six one is your Al three plus. ये तीन कंडीशन है, कैसे आप सॉल्व करोगे फटाफट आप देख लो। ऑक्सीजन के ऊपर O two minus है, इसका मतलब ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है 8, कितने इलेक्ट्रॉन और हैं इसमें, दो इलेक्ट्रॉन ऐड हो गए हैं, मतलब कि टोटल 10 इलेक्ट्रॉन है। सोडियम का केस देखो, सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है 11 और इसमें कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं क्योंकि एक आइसोलेटेड एटम दिया है, ये कोई आयन नहीं है। फ्लोरीन की कंडीशन देखो, फ्लोरीन भी एक एटम है, कोई आयन कुछ नहीं दिया है, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 9, ठीक। अब इसके बाद अपन आते हैं किसमें, फोर्थ क्या दिया आपका, सल्फर S two minus. Sulphur जो है आपका एटॉमिक नंबर होता है इसका 16, इसके ऊपर 2 माइनस चार्ज है, मतलब दो और ऐड हो जाएंगे और ये हो जाएगा 18, correct. Now moving to the next, you see magnesium, Mg के ऊपर 2 प्लस चार्ज है, मतलब कि इसका एटॉमिक नंबर मैग्नीशियम का होता है 12, क्योंकि प्लस टू है तो दो माइनस हो जाएगा और ये आ जाएगा 10। और आखिरी वाला ही क्या है आपका question, A L three plus, aluminium का एटॉमिक नंबर होता है 13, 3 को माइनस करना है और 10 आंसर आ गया। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा है कि जो इतने सारे आपके पास पंचायत दी हैं इनमें से आइसो इलेक्ट्रॉनिक कौन है, उनका नाम लिखना है आपको। तो आपको 10 वाला कहाँ कहाँ दिख रहा है या सिमिलर नंबर कहाँ दिख रहा है, ऐसा बोलना चाहिए मुझे। सिमिलर नंबर कहाँ कहाँ है देखिए, एक 10 ये हो गया, एक 10 ये हो गया, एक 10 ये हो गया, ये तीन नंबर जो है वो क्या है, सिमिलर है। इसका मतलब ये हुआ according to this question O two minus Mg two plus and Al3 plus is your isoelectronic species. That's all. So isoelectronic species अब आपको समझ में आ गया होगा, नहीं भी आया होगा तो आपको समझना पड़ेगा। Solve more questions to clear your doubt. ठीक है। Still if you face any problem you can ask me any time. Thank you so much. God bless to everyone.